नमोशकार आधर सिक्षण संस्तान नागूर की ओनलाइन ख्लास में आपका हार्दिक स्वागत अभिनंदन विशे हिंदी कशा दित्या दित्या क्लास में आज हम पार्थ तीन सब्द निर्मान करना सीखेंगे वर्ण के आधार पर शब्द बनाना यानि कि ये है वर्ण गय लिखावाई चै मैं ले ये रे पै है और बै इन वर्ण के आधार पर अपने को शब्द बनाने हैं जैसे गय गय से क्या बनता है गंगा गाई गनेश और गमला ये गय वर्ण है इसके आधार पर अपने को शब्द बनाने हैं अब जैसे ये लिखावाई ए एक वर्ण से आपको नया शब्द बनाना है आप बना सकते हूँ नैसे ऐसे अमर अदरग अजकन और अजगर ऐसे ही आगे चै वर्ण दियावाई चै वर्ण से आपको शब्द बनाना है चै से चल चटक चटक एक चीड़िया को भी चटक बोलते हैं और चटक जल्दी से कोई कार्य करता है उसको भी कहते हैं चटक से और ऐसे ही आगे चमाच और चै वर्ण से कौन सा शब्द बन सकता है आप भी सोचिए एक मैंने लिखा है चरखा ये वर्ण के अधार पर मैंने नई शब्द बनाएं चार सा नई शब्द बनाएं अगर आपको और भी आते हैं तो आप और भी शब्द बना सकते हैं जैसे मैं मैं वर्ण से बनेगा मचली मगर मगर यानि मगर मज को मगर भी बोलते हैं और मैसे कौन सा बनेगा आप सोचके लिख सकते हो मैसे मजाग और मैसे बनता है महल महल होता है जहांके राजा मारा जहां रहा करते हैं लैसे लट्टू लहर और लैसे बनेगा लट और लैसे बनता है लचक ऐसे ही यह वन्ट से आपको बनाना है यह से क्या बन सकता है आप सोचिए यह से मैंने बनाया है यह यह किसी का नाम भी ओ सकता है और अपने को प्रसीदी मिलती है यह ख्याती प्राप्त होते है उसको अपन करते है यह हुआ यह नाम रोशन करना यह करा हम लोगों का ऐसे बोलते हैं और यह से यग्या जिसको हवन भी बोल सकते हैं और यह से यश्राज यम्राज भी होता है यह से ऐसे ही रह से रह वन से आप नए शब्द बना सकते हैं जैसे यह से आप भी कुछ सोच के बोल सकते हैं लिख सकते हैं आपको इसके लावा मेरे मैंने जितने लिखे हैं इसके लावा आपको कोई आता है तो आप वो लिख सकते हैं जैसे यह से रह से राम राम श्री राम बगवान होते ना राम वो राम रैसे राजा रानी और रैसे रागाव रागाव भी किसी का नाम हो सकता है ऐसे ही आगे पैसे पैसे भोछ से नए शब्द बन सकते हैं पैवर्ण है इससे आप बहुत से बना सकते हो जैसे पतंग पलंग और पट जिसको परदा भी बोल सकते हैं पट कहते ना बगवान के पट खूल लेंगे अभी पट पालक ऐसे ही आगे लिखावा है हैसे हम हल्वा हल्वा तो आप सब जानती हैं वो तो सब को अच्छा लगता है हल्वा और एक होता है हमला और ऐसे होता है हत्या और अब है बै बैवन से अपने को शब्द बनाना है जैसे बैवन से बनता है बैटक है बतक बैसे बन गया बतक और बैसे ही बनता है बंदर बैसे ही बनता है बकरी और बैसे ही बनता है बर्खा बर्खा किसी बहन का भी नाम हो सकता है आप लोगों में से इवन के आधार पे शब्द बनाना है ये मैंने शब्द बनाएं मैंने यहाँ पर चारचर शब्द बनाएं आप इससे ज़्यादा भी बना सकते हूँ जैसे गैवन से मैंने बना दिया गंगा, गाय, गनेश और गमला ऐवन से बनाया है अमर, अद्रग, अचकन, अचकर चेवर्ण से बनाया है चल, चटक, चमच, चरखा और मैं से बनाया है मचली, मगर, मजा, महल ले से लट्टू, लहर, लट्ट, लचक ये से याश, यग्य, यश्राज और यम्राज ये इतने वन्ट से मैंने नए शब्द बनाये है अब आप इन से और शब्द बना सकते हैं आपको इससे ज़्यादा आते हैं तो आप ज़्यादा भी लिख सकते हैं ये ग्रैकार्य आपको अपनी कौपी पर करना है और उसके बाद में कैसे लेके गया तक आप लिख के उसके उन सब के नए शब्द बना सकते हैं मैंने ग्रह कार्य आपको दिया है जैसे मैंने लिखा है कैवन से आपको चार नए शब्द बनाएं अब मैंने नए दिया है नैसे आपको चार नए शब्द बनाना है और ऐसे ही मैंने चै दिया है चैसे आपको बनाना है चैसे भी मैंने बनाया था इसके अलावा आपको और बनाने है और भैसे बनाना है भैसे जैसे बालू होता है भाई होता है ऐसे ही आपको बनाना है और इसके लावा मैंने दिया है आपको 6 इसे आपको नए शब्द बनाना है ये ग्रह कारे आपको अपनी कोपी में नए शब्द बना के करना है और उस पे सलेट पे भी ये ग्रह कारे आपको करना है धन्यवाद